Hello student, welcome to the digital learning platform of Winsome International School. बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे मैट्रिक्स चैप्टर का पार्ट सेकंड। क्या क्या कह रहा है Exercise 3.1। पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं और उसको समझते हैं कैसे उसका आंसर करना है। कह रहा है in the matrix A, matrix बना दिया आपके सामने, ठीक है। Write the order of matrix, भाई इसका ना ऑर्डर लिखो। तो भाई ऑर्डर कैसे लिखेंगे? सबसे पहले आप काउंट कर लीजिए, बताओ how many rows, first second third, three rows हो गई। How many columns, first second third fourth, three cross four. तो पहले का आंसर कितना आ गया, थ्री क्रॉस फोर। क्लियर है, थ्री क्रॉस फोर, समझ पा रहे हो? नंबर ऑफ एलिमेंट्स, जो आपका जो आपका ऑर्डर आता है उसी का प्रोडक्ट। तो भाई प्रोडक्ट ऑफ थ्री क्रॉस फोर क्या होगा बताओ, कितना आ जाएगा, बारह। तो how many elements are there, twelve. ठीक है, आप चाहो तो काउंट कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरीके से भी जा सकते हैं। Write the element of A one three, A two one, A three three, A two four और ए टू थ्री। आप समझ रहा, ए वन थ्री का मतलब समझ रहे हो, first row third column, first row, और इनके नेम लिख दिया मैंने इसके, ठीक है, इससे आपको थोड़ा इजी हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ए वन थ्री का मतलब एक लिख रहा हूं मैं, first row third column, third column, ठीक है, थोड़ा सा स्पेस कम है इसलिए मैं यूटिलाइज कर रहा हूं। तो फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, तो दैट इज नाइनटीन। क्लियर। अगले वाले का आंसर करो, ए टू वन क्या हो जाएगा बताओ, ए टू वन का मतलब second row first column, second row first column, that is thirty five. Clear. Next one is third row third column, A three three, visible होगा सबको, ए थ्री थ्री मुझे फाइंड आउट करना है, A three three, A three three क्या होगा, third row third column, third row third column, that is minus five. Clear है। Next one is A two four, मतलब ए टू फोर का मतलब क्या हो जाएगा, सेकंड रो फोर्थ कॉलम, तो second row that is second row and that is fourth column, that is twelve. Clear. And the last one is second row third column, A two three बोला है इस जगह, ए टू थ्री का मतलब सेकंड रो थर्ड कॉलम, तो बताओ सेकंड रो क्या हो जाएगा बताओ, ये और third column five by two. These are your answer. बहुत सिंपल था, आसान था इनिशियली, इतना आप सब लोग को समझ में आ रहा होगा। क्लियर है। चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है if a matrix has 24 elements तो what are possible orders it can have, what if it has 13 elements. ठीक है, ये कह रहा है अगर कोई मैट्रिक्स है इसके कितने एलिमेंट्स हैं, 24 एलिमेंट्स हैं। ठीक है, तो सबसे पहली कंडीशन, एलिमेंट्स निकालते कैसे हैं बताओ। तो एलिमेंट्स क्या होता है, product of एलिमेंट्स होता क्या है? Product of rows and columns, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ क्या होता है? Number of rows and number of columns, ठीक है। तो that is m cross n कह सकता हूं मैं। ये किसके बराबर है? 24। मतलब m और n दो टर्म्स दे रखी हैं, ठीक है, जिनका मल्टीप्लाई किया गया है तब कितना आया है? 24 आया है। तो आप खुद एनालिसिस करिए m क्या हो सकता है, n क्या हो सकता है। अब है ना, m और n कैसे होनी चाहिए पहले ही बता रहा हूं। M कॉमा n आप क्या मान सकते हैं? कोई भी नेचुरल नंबर मान सकते हैं। अब कोई भी नेचुरल नंबर जब आप मानेंगे ना, तो आप खुद एनालिसिस करिए, natural number starting from where, 1 से शुरू होंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑर्डर कैन बी, अगर m क्या हो जाए, 1 हो जाए और n कितना हो जाए, 24 हो जाए, तब ये कहानी पॉसिबल है, यस और नो? तो फर्स्ट ऑर्डर क्या हो जाएगा बताओ? फर्स्ट ऑर्डर क्या हो जाएगा आपका? 1 क्रॉस 24, क्लियर है। सेकंड, m की जगह अगर मैं 2 रखूं तो n को क्या होना पड़ेगा बताओ? 12 होना पड़ेगा। Then second order can be 2 cross 12, ठीक है। फिर एनालिसिस करो बताओ, अगर m की जगह मैं 3 रखता हूं, 24 में 3 से डिवाइड करिए कितना आ जाएगा? 8। तो थर्ड ऑर्डर आपका क्या हो गया? 3 क्रॉस 8 हो गया, क्लियर है। अगला क्या हो जाएगा बताओ? 4 रख के देखो, अगर मैंने 4 रखा तो 4 इंटू सिक्स करेंगे तो 24 आएगा, तो 4 क्रॉस 6 हो गया। अब इसके आगे की जो कहानी होगी, 5 रख नहीं सकते, फिर 6 रखेंगे, तो मतलब इन्हीं का क्या आने वाला है, जस्ट क्या आने वाला है, ऑर्डर रीशफल, उल्टा हो जाएगा। तो जो 4 6 है वो आगे चल के क्या हो जाएगा, 6 4 हो जाएगा, ये बात समझ पा रहे हो। और जो 3 क्रॉस 8 है वो 8 क्रॉस 3 हो जाएगा, और जो 2 क्रॉस 12 वो 12 क्रॉस क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। And the last one is 1 cross 24, that can be 24 cross 1 हो जाएगा। तो how many possible orders are there, तो काउंट करिए, first second third fourth fifth six seventh eighth, सही है। तो your answer is 8 possible orders, ठीक है, 8 possible orders, 8 possible orders, clear. Now अब बारी आती है नेक्स्ट। अब ये कह रहा है कि अगर 13 एलिमेंट्स होते तो क्या कहानी होती। अगर 13 एलिमेंट्स होते तो m क्रॉस n को किसके इक्वल होना पड़ता, 13 के बराबर होना पड़ता। तो बताओ m की जगह 1 रखूंगा तो n की जगह क्या होना चाहिए, 13 होना चाहिए। तो 1 cross 13 is also 13। Next one is है ना, अब आपको पता है 13 इज अ प्राइम नंबर, तो आप इसको किसी दूसरे नंबर से डिवाइड कर ही नहीं सकते। इसका मतलब जस्ट क्या करना है, उल्टा कर देना है इसी का, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, 13 क्रॉस 1 हो जाएगा, and that are the two possible order, two possible order, clear. ये बात आप सबको समझ में आनी चाहिए, क्लियर। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, if a matrix has 18 elements what are possible orders it can have and what if it has 5 elements. Same condition, ठीक है, सेम कंडीशन। क्या बोलेंगे आप सबसे पहले, भाई ये क्या होता है, product of number of rows and number of columns, that is called product of m cross n। समझ पा रहे हो, m cross n is equal to 18, where m is number of rows, n is number of columns, ठीक है। नाउ m बताओ 1 इंटू 18 चल जाएगा, टू इंटू नाइन चल जाएगा, ठीक है, थ्री इंटू सिक्स भी चल जाएगा, फोर से नहीं चलेगा because of, क्योंकि एटीन में फोर से डिवाइड होगा नहीं, और होगा तो फिर वो डेसिमल आएगा। और मैंने बोल दिया था भाई आपको एम और एन कैसे टर्म होने चाहिए, ये नेचुरल नंबर होने चाहिए। कैसे नंबर होने चाहिए, नेचुरल। क्लियर है, बढ़ जाओ आगे, तो फोर नहीं चलेगा, उल्टा आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा सिक्स क्रॉस थ्री, ये क्या हो जाएगा नाइन क्रॉस टू, ये हो जाएगा eighteen cross one, and finally you count it, these are called six possible order, six possible order हो गए। Clear? Another question is what if it has five elements. अगर पांच एलिमेंट्स होते तो कहानी क्या होती? अब खुद एनालिसिस करो, पांच कैसा नंबर है बताओ, प्राइम नंबर है ना, तो m cross n करने पर फाइव आ जाए, तो खुद एनालिसिस करो, m cross n करने पर फाइव आ जाए तो m की जगह पे क्या रखना पड़ेगा बताओ, ये वन तो ये five, next one is five cross one, इसके अलावा तो और पॉसिबल है ही नहीं, ओनली टू ऑर्डर्स। क्लियर? ये बात आप सबके समझ में आई होगी। क्लियर है बच्चों? आते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है construct a two cross two matrix, और एलिमेंट्स दे रखा है, देखो मैट्रिक्स का ए आई जे, ठीक है, whose elements are given by और दिस कंडीशंस, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले आप मुझे बताइए क्वेश्चन को पढ़ करके, अगर टू क्रॉस टू है, <clears throat> क्या है टू क्रॉस टू, इसका मतलब क्या है, इस टू क्रॉस टू का मतलब हो गया रो कितने होंगे दो, और कॉलम भी कितने होंगे दो। सबसे पहले तो कंडीशन, ठीक है, कॉलम भी क्या होंगे दो, सबसे पहली कंडीशन, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं इस मैट्रिक्स को कंस्ट्रक्ट करना चाहूं, इस मैट्रिक्स को बनाना चाहूं बच्चों, तो क्या कंडीशन होने वाली है, देखो ध्यान से। अब मैंने एक मैट्रिक्स बना दी ए आई जे, समझना ए आई जे का मतलब क्या हो जाएगा, अगर टू क्रॉस टू है तो इसका मतलब first row second row first column second column ऐसा रन करेगा। तो यहां अगर मैं बात करता हूं तो first row first column, first row second column, first second row first column और सेकंड रो सेकंड कॉलम, ये कुछ इस तरीके से क्या होंगे मेरे एलिमेंट्स आएंगे। क्लियर है? अगर कुछ इस तरीके से अगर एलिमेंट्स आएंगे तो ये मेरे मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट करेगा। अब इसका मतलब मुझे एलिमेंट्स क्या करना है, फाइंड आउट करना है। अगर मुझे एलिमेंट्स फाइंड आउट करना है तो ये जो मेरा वन वन एलिमेंट है वो मैं क्या करूंगा, आई और जे की जगह पे क्या रखूंगा, वन और वन रखूंगा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ए वन वन आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मैंने ए वन वन लिखा, ए वन वन लिखा तो बताओ आई की जगह पे क्या आ जाएगा बताओ वन, जे की जगह पे भी क्या आ जाएगा वन, डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा टू, और इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है? तो बताओ ए वन वन क्या आ गया आपके पास, आप नोटिस करेंगे टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, फोर डिवाइडेड बाय टू मतलब टू, ए वन वन हो गया। अब बात करते हैं इस जगह से A one two, A one two, अब ए वन टू क्या चीज है बताओ, आई की जगह पे वन रखेंगे, जे की जगह पे क्या रखेंगे टू रखेंगे, ठीक है। तो चलिए फटाफट एक काम करते हैं, <clears throat> आई की जगह पे वन रख दिया, जे की जगह पे टू रख दिया, और इसका क्या करना है मुझे होल स्क्वायर करना है, डिवाइडेड बाय क्या करना पड़ेगा टू।
तो आप मुझे बताएंगे इस जगह से यहाँ पर वन और टू कितना हो गया, थ्री, थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन, नाइन डिवाइडेड बाय टू कितना आ जाएगा, फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट इसी हिसाब से अगर मैंने क्या किया, ए टू वन निकाला, मतलब आई की जगह पे आप क्या पुट करेंगे बताओ, टू पुट करेंगे, और जे की जगह पे क्या पुट करेंगे, वन पुट करेंगे। और इस हिसाब से अगर आप नोटिस करते हैं तो क्या आएगा, देखो ये टू, ये वन, इसका होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा टू, और ऐसा करने पर थ्री का square nine, nine divided by two कितना आएगा, फोर पॉइंट फाइव। और इसी हिसाब से ए टू टू भी आ जाएगा। ए टू टू का मतलब क्या हो गया, आई और जे दोनों की जगह पे दो दो रखेंगे तो दो और दो कितना हो गया चार, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह आएगा, और सोलह में अगर हम किससे डिवाइड करें, दो से डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाता है, आठ आ जाता है। क्लियर है, यहाँ से आपको ये बात समझ में आ रही होगी। अब है ना, मैं इस मैट्रिक्स को क्या कर देता हूँ, कंस्ट्रक्ट कर देता हूँ, इसी फॉर्मेट में लिख देता हूँ, तो आपका फाइनल आंसर क्या आने वाला है। देखो यहाँ पर अगर मैं इसको फाइनली लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, आपकी जो ए मैट्रिक्स है वो बन चुकी है। ए वन वन की जगह क्या पुट करेंगे आप, टू पुट करेंगे। ए वन टू की जगह पे क्या पुट करेंगे आप, फोर पॉइंट फाइव पुट करेंगे। क्लियर। और ए टू वन की जगह पे क्या पुट करेंगे, फोर पॉइंट फाइव अगेन, ठीक है। और ए टू टू की जगह पे क्या पुट करने वाले हैं आप, एट पुट करने वाले हैं। और इस हिसाब से देखें तो ये कौन सा मैट्रिक्स बन गया हमारा, टू क्रॉस टू मैट्रिक्स आपने कंस्ट्रक्ट कर दिया। क्लियर है, ओके। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन होता है बच्चों, मैट्रिक्स का ये वो क्वेश्चन है जो बच्चे गलत नहीं करते हैं, ठीक है। रही बात एग्जामिनर की, तो एग्जामिनर भी यहाँ से है ना, अगर पूछेगा भी तो इसको इस्तेमाल करते हुए कोई मल्टीप्लिकेशन या एडिशन पूछ सकता है या इक्वल मैट्रिक्स का क्वेश्चन पूछ सकता है। क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, सेम कहानी, यहां भी मुझे क्या करना है, टू क्रॉस टू का क्या बनाना है, मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है। और इसका एलिमेंट्स क्या दे रखा है आपका, A I J I upon J दे रखा है, ठीक है। तो चलिए एक काम करते हैं, <clears throat> क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैट्रिक्स आपको बनाना है, वापस से टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है। इसका मतलब मैट्रिक्स कुछ इस तरीके का होगा, A one two A A one one होगा सबसे पहले, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फिर फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, फिर सेकंड रो फर्स्ट कॉलम और सेकंड रो सेकंड कॉलम, कुछ इस तरीके से रन करेगा टू क्रॉस टू। अब मुझे क्या करना है, एलिमेंट्स निकाल लेने हैं। अगर मुझे ए वन वन को निकालना है तो इसका मतलब आई और जे दोनों की जगह पे क्या रखना है मुझे, वन वन। तो यहाँ पे आपको एलिमेंट दे ही रखा है, तो फटाफट पुट करिए वन अपॉन वन, ऐसा करने पे कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। क्लियर। सेम कहानी, अगर आपने सोचा कि एक काम करते हैं ए वन टू निकालते हैं, तो आई की जगह पे वन, जे की जगह पे टू, ऐसा करने पर वन बाई टू आएगा, जिसको मैं पॉइंट फाइव भी लिख सकता हूँ। क्लियर है कि ना। मैट्रिक्स के अंदर है ना, सभी नंबर्स लिखे जा सकते हैं, रियल भी लिखे जा सकते हैं और कॉम्प्लेक्स भी लिखे जा सकते हैं। तो ये थोड़ी खास बात होती है मैट्रिक्स की, ठीक है। इसके लिए ऐसा नहीं है कि मैट्रिक्स के अंदर हमेशा रियल नंबर ही रखे जाएंगे, कॉम्प्लेक्स। अब इस जगह ना हो सकता है कि ना ए आई जे कुछ इस तरीके का दे रखा होता कि जहां से मुझे क्या मिलते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर मिलते हैं, आयोटा में टर्म्स आते तो भी मैं लिखता है इनको, ठीक है। और कोई भी फंक्शन लिखा जा सकता है, एनी फंक्शन, ठीक है, जो आईलेट में पढ़ते हैं हम लोग, इनवर्स, लॉगरिथम, एल्जेब्रिक, ट्रिग्नोमेट्रिक और एक्सपोनेंशियल, कोई भी फंक्शन लिखा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, अब बात करते हैं इस जगह A two one, A two one क्या हो जाएगा, आई की जगह पे टू, जे की जगह पे वन, ऐसा करने पर टू आ गया। और इधर बात करेंगे ए टू टू क्या हो जाएगा, आई की जगह पे टू और जे की जगह पे भी टू, ऐसा करने पे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो चलिए जो मैट्रिक्स बना है उसको मैं एक काम करता हूँ, एक तरीके से लिख देता हूँ। तो ये ए ए वन वन, ठीक है, इधर कितना आ जाएगा वन, ए वन टू कितना आ जाएगा पॉइंट फाइव, ठीक है, ए टू वन कितना हो जाएगा टू, और ए टू टू कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। और इस हिसाब से क्या कर सकते हैं हम, इस जगह इस मैट्रिक्स को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो ये आपका मैट्रिक्स हो गया टू क्रॉस टू, ठीक है, टू बाई टू भी ऐसा बोला जा सकता है। क्लियर। तो चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, सेम मैट्रिक्स आपको कंस्ट्रक्ट करनी है टू क्रॉस टू की, जिसका एलिमेंट्स दे रखा है A I J I plus two J का होल स्क्वायर अपॉन टू। बड़ा सिंपल केस है बच्चों, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मेंटली प्रिपेयर करिए मैट्रिक्स को। टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स, इधर A one one A one two, इधर क्या आएगा A two one A two two, ठीक है। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, सिर्फ एलिमेंट्स पुट करने हैं। अगर मैं ए वन वन निकालता हूँ, आई और जे की जगह पे वन वन पुट करूंगा तो one plus two into one that is two and whole divided by two and इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ऐसा करने पे क्या हो जाएगा बताओ, ये जैसे मैं स्क्वायर करूंगा इसका वन प्लस टू मतलब थ्री का स्क्वायर करूंगा तो नाइन आएगा, nine divided by two four point five, ठीक है, क्लियर। अब अगर मैंने बोला कि ए वन टू निकाल लेते हैं तो ए वन टू का मतलब आई की जगह पे तो वन हो जाएगा, जे की जगह पे टू हो जाएगा, तो टू इंटू टू करने पे कितना आएगा फोर, इसका होल स्क्वायर होगा एंड डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। वन प्लस जे मतलब वन प्लस फोर कितना हो जाएगा फाइव, फाइव का square twenty five, twenty five divided by two करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ जाएगा। क्लियर है, ओके। नाउ नेक्स्ट अगर आपको निकालना है ए टू वन तो बताओ आई की जगह पे तो टू पुट कर देंगे, टू पुट कर दिया, जे की जगह पे स्टिल वन है तो two and again divided by two, और टू प्लस टू का क्या होने वाला है होल स्क्वायर होने वाला है। तो बताओ चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा सोलह आ जाएगा, और सोलह में अगर दो से डिवाइड करते हैं तो आठ आता है। क्लियर है। नेक्स्ट इसी हिसाब से आप क्या कर सकते हैं ए टू टू को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ए टू टू क्या हो जाएगा बताओ, आई और जे दोनों की जगह पे दो रखेंगे तो बताओ दो प्लस दो इंटू दो करेंगे तो चार, और इसका होल स्क्वायर करेंगे, इसका होल स्क्वायर करेंगे डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे टू। तो ऐसा करने पर दो और चार छह, छह का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस में अगर दो से डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाएगा अठारह आ जाएगा। क्लियर है। तो आपके पास एलिमेंट्स आते जा रहे हैं। अब इन एलिमेंट्स को क्या करना है, आपको उस मैट्रिक्स के अंदर क्या कर देना है, लिख देना है। जैसे मैट्रिक्स के अंदर ये एलिमेंट्स लिखेंगे आपके पास आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर। तो चलिए लिख देते हैं इसको कैसे।
अब ये मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट हो चुका है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ भाई, अब put the values of A one two A two two in place of this, ठीक है। तो यहाँ ऐसा करने पे कितना आ गया, इधर 4.5 आएगा, इधर कितना आ जाएगा 12.5 आ जाएगा। नेक्स्ट एलिमेंट्स आपका 8 है और नेक्स्ट एलिमेंट आपका है 18, क्लियर। तो ये जो मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट किया है आपने, ये टू क्रॉस टू है, जिसका एक एलिमेंट स्टैंडर्ड एलिमेंट दे दिया A I J I plus two J का whole square divided by two, clear. बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, अगला क्वेश्चन। हाँ, अब है ना, इसने मेरे से बोला है इस बार क्या करना है आपको, मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट तो करना है, लेकिन जो मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है वो क्या होना चाहिए, थ्री क्रॉस फोर होना चाहिए। अब थ्री क्रॉस फोर का मतलब समझ पा रहे हो? अगर थ्री क्रॉस फोर को अगर आप समझ पाए तो थ्री तो मेरे क्या है, नंबर ऑफ रोज, और फोर क्या चीज है बताओ, नंबर ऑफ कॉलम्स। अब इतना आपको समझ में आना चाहिए। अब अगर थ्री क्रॉस फोर है तो मतलब थ्री रो होंगे और फोर क्या होने वाले हैं, कॉलम्स होने वाले हैं, ठीक है। कंडीशन ये हो जाएगी कि देखो आई स्टार्टिंग फ्रॉम, आई के बारे में इंफॉर्मेशन दो तो वन से शुरू होगा और कहाँ तक जाएगा, थ्री तक जाएगा। और जे कहाँ से शुरू होगा, जे स्टार्ट होगा वन से और कहाँ तक जाएगा, फोर तक जाएगा। ये कहीं ना कहीं कंडीशंस आपके दिमाग में होनी चाहिए। और आई और जे कैसे होते हैं, आई और जे हमेशा कैसे होते हैं, नेचुरल नंबर होते हैं। कैसे नंबर होते हैं, नेचुरल नंबर। ये बात आपको पता होनी चाहिए, क्लियर। चलिए मैंने थोड़ा सा आपको जानकारी दे दी है, अदरवाइज मेरे हिसाब से आप सभी लोग इसको नॉर्मली सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, अगर मैं आपसे कहता हूं कि आप तो सिर्फ एक काम करिए, एक रॉ मटेरियल, रॉ एक कच्चा है ना, आप है ना एक मैट्रिक्स प्रिपेयर करिए, तो क्या प्रिपेयर करेंगे, देखो ध्यान से। थ्री क्रॉस फोर मैट्रिक्स बनाने के लिए सबसे पहले तो देखो थ्री रो होंगे और फोर कॉलम होंगे, तो सबसे पहले ए वन वन, फिर नेक्स्ट ए वन टू, फिर next A one three, next A one four, clear है। सेम कहानी A two one, A two two, A two three, A two four, next A three one, A three two, A three three और ए थ्री फोर, और इसको मैंने क्या कर देना है, क्लोज कर देना है, ठीक है। तो ये यहाँ से क्या बनेगा, मेरे पास मैट्रिक्स बन जाएगा, क्लियर है। अब बारी आती है इस जगह से इन एलिमेंट्स को निकालना। अब इन एलिमेंट्स को आप क्या करेंगे, साइड में निकालेंगे और फिर इसको प्लेस कर देंगे, और ऐसा करने पर आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो चलिए एक काम करते हैं, फटाफट एक काम करते हैं, इनको बनाना शुरू कर देते हैं। चलो तो निकालते हैं इनको वन बाय वन करके। इस तरफ मैं इनको लिख रहा हूँ। तो सबसे पहला काम, अगर मैंने ए वन वन निकालना है तो बताओ आई और जे की जगह पे क्या पुट करना है, वन और वन पुट करना है। तो क्या हो जाएगा, देखो मॉड लगा हुआ है, मॉड को थोड़ा ध्यान से देखना, वन बाई टू मॉड लगाने का मतलब है अगर नेगेटिव डेटा आएगा भी ना तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो minus three into one three plus one, clear है। अब मॉड लगा हुआ है, माइनस थ्री प्लस वन करेंगे तो माइनस टू आएगा, माइनस टू को मॉड के थ्रू टू हो जाएगा, टू डिवाइडेड बाई टू करने पर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, क्लियर है। ये स्टेप समझ में आ रहा है सबको? थोड़ा सा मैंने जल्दी कर दिया है, लेकिन आप हायर मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट है, मेरे हिसाब से जोर नहीं आएगा आपको। ये जो है माइनस टू है तो माइनस टू का मॉडुलस करते हैं तो टू ही आएगा, ठीक है, क्लियर। टू बाई टू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। नेक्स्ट, अगर मैंने बोला ए वन टू निकालना है तो बताओ आई की जगह पे वन, जे की जगह पे टू पुट करना है, तो फटाफट पुट कर दो, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। वन बाई टू आ गया। नेक्स्ट माइनस थ्री और नेक्स्ट क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, क्लियर है। अब ऐसा करने पे खुद एनालिसिस करो, माइनस थ्री और two, minus one minus one का क्या आ जाएगा, वन ही रहेगा, वन बाई टू मतलब पॉइंट फाइव, क्लियर। अच्छा वन बाई टू लिखना गलत नहीं है, लेकिन मैंने पॉइंट फाइव लिख दिया बिकॉज ऑफ छोटा होगा थोड़ा सा। ए वन थ्री निकालो फटाफट, ठीक है। ए वन थ्री का हो जाएगा बताओ इसी हिसाब से। जब ए वन थ्री निकालने जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि भाई ए की जगह पे वन, आई की जगह पे वन और जे की जगह पे थ्री पुट करना, तो वन बाई टू हो जाएगा। Next minus three into one करो चाहे ना करो, ठीक है। इधर कितना आ जाएगा अपने पास, थ्री, और ये फाइनली क्या हो चुका है, जीरो हो चुका है, क्लियर है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, <clears throat> A one four one by two हो जाएगा। अच्छा आई की जगह पे वन रखना है तो माइनस थ्री रहेगा, जे की जगह पे फोर रख दिया, स्टिल क्या आ जाएगा बताओ, पॉजिटिव वन, और पॉजिटिव वन का भी मॉडुलस करते हैं तो पॉजिटिव वन ही आता है, वन बाई टू का मतलब पॉइंट फाइव, क्लियर। तो ये मेरा फर्स्ट रो प्रिपेयर हो गया। इसी हिसाब से सेकंड रो प्रिपेयर करते हैं तो A two one, one by two रखेंगे। नेक्स्ट आई की जगह पे टू रखेंगे तो माइनस थ्री इंटू टू करेंगे तो माइनस का सिक्स आएगा और उसमें प्लस वन हो जाएगा, क्लियर है। माइनस सिक्स प्लस वन करना होगा तो माइनस फाइव आएगा, माइनस फाइव डिवाइडेड बाई टू, अच्छा मॉड है तो प्लस का फाइव, टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, क्लियर है। नेक्स्ट मॉडुलस है ना, ठीक है, एट टू टू मतलब आई और जे दोनों की जगह दो रखेंगे तो वन बाई टू की जगह तो वन बाई टू हो गया। नेक्स्ट मॉड लगा दिया, minus three into two minus का सिक्स हो गया और उसमें ऐड होगा प्लस टू, तो माइनस सिक्स और टू, माइनस सिक्स और प्लस टू कितना आ जाएगा, माइनस का फोर, और फोर का मॉड होगा तो फोर डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो प्रोसेस तो कुछ इस तरीके से है, बाकी का आप वर्चुअल कैलकुलेशन भी कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। फोर बाई टू करेंगे तो टू आ जाएगा। <clears throat> A two three one by two minus six, इधर कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, क्लियर है। तो बताओ minus six plus three minus का थ्री आएगा, three divided by two one point five, mod के चक्कर में पॉजिटिव आएगा, ठीक है। और इसी हिसाब से अगर मैं बात करूं ए, अब इसको मैं हटा देता हूं एक बार, बिकॉज अब देखो ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, लेकिन थोड़ा सा स्पेस ले रहा है। स्पेस लेने की वजह ये है कि देखो यहाँ पे आपको ना कई सारे एलिमेंट्स निकालने हैं, ठीक है। तो वो मैंने आपको बता दिया था इस जगह। अब अगर इसी हिसाब से अगर मैं क्या करता हूँ, ए टू फोर निकालता हूँ, तो ए टू फोर निकालना पड़ेगा मुझे टेक्निकली, तो निकालेंगे तो बताओ क्या आएगा, वन बाई टू माइनस थ्री इंटू टू करेंगे तो माइनस का सिक्स आएगा, तो माइनस का six plus four technically minus two और माइनस टू का टू आएगा, टू डिवाइडेड बाय टू करने पर वन आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ए थ्री वन, तो one by two minus three three जा माइनस का नाइन आएगा, माइनस का नाइन प्लस वन तो प्लस एट आएगा और टेक्निकली और divided by four divided by two four हो जाएगा। ए थ्री टू आ जाएगा इसी हिसाब से वन बाई टू, ये माइनस नाइन रहेगा स्टिल टू, ठीक है, माइनस सेवन जो सेवन हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, क्लियर है। Next eight three three one by two three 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 minus nine and again plus three, ये हो जाएगा minus six divided by two plus six हो जाएगा, देन डिवाइडेड बाय टू करने पर थ्री रहेगा, ठीक है। और इसी हिसाब से ए थ्री फोर हो जाएगा अपने पास क्या, इस जगह से जब ऑब्जर्व करेंगे आप लोग तो वन बाई टू, ठीक है, सेम कहानी, और यहाँ से माइनस का नाइन रहने वाला है, प्लस का फोर एंड देन ये माइनस फाइव जो कि प्लस फाइव हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो टू पॉइंट फाइव, क्लियर है। तो ये मेरे एलिमेंट्स आ गए, एलिमेंट्स आ गया, बस मुझे क्या करना है, इनको एक रीअरेंज करना है, इनको लिख देना है। हालांकि मैं इसको स्क्रॉल नहीं कर पाऊंगा तो एक काम करना पड़ेगा मुझे। अब मुझे एक मैट्रिक्स जो मैंने अभी बनाई थी उस मैट्रिक्स के अंदर इन एलिमेंट्स को लिखना पड़ेगा। तो मैट्रिक्स में थोड़ी सी छोटी बना रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना, बिकॉज स्पेस ज़्यादा नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास स्पेस ऑलरेडी यूटिलाइज हो चुका है। ए वन वन फटाफट क्या करेंगे, यहाँ वन रख देंगे, ठीक है, वन टू की जगह पॉइंट फाइव रख देंगे, वन थ्री की जगह पे पॉइंट फाइव हाँ जीरो रखेंगे एंड अगेन पॉइंट फाइव रख देंगे, क्लियर है। नेक्स्ट टू वन की जगह पे two point five, two, two point five, two, one point five, ये मैंने सबसे पहले इनिशियली बता दिया था ये कैसे आ रहे हैं, ठीक है, और ये कहाँ पुट कर रहे हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। सेम सीक्वेंस में फोर, थ्री पॉइंट फाइव, थ्री और टू पॉइंट फाइव, क्लियर है। ये जो मैट्रिक्स बनाया है इसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस फोर और ये आपने कंस्ट्रक्ट कर लिया है, ठीक है। तो क्वेश्चन बिल्कुल भी मुश्किल नहीं था। हाँ, एक थोड़ा सा है ना इशू ये आ सकता है कि ना जब आप शुरुआत में कर रहे हो और कैलकुलेशन में अगर आपका गड़बड़ है मामला तो फिर वहां पे आप इन्हें माइनर मिस्टेक कर सकते हैं, एडिशन वगैरह। मॉड तो वो चीज़ है इसमें बहुत गहराई है। अगर मॉडुलस फंक्शन पे काम करवाया जाए तो मॉडुलस फंक्शन को अगर सॉल्व करना पड़ जाए तो कभी कभी ऐसी कंडीशन बन जाती है बच्चे गलतियां कर देते हैं। तो ये तो बहुत सिंपल केस दिया है मॉड का, क्या करना है, आई और जी की वैल्यू पुट करनी है और जो नेगेटिव है उसको पॉजिटिव कर देना है, पॉजिटिव को एज it is बाहर निकाल देना है, ठीक है। तो मॉडल्स फंक्शन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, फंक्शंस में मैंने बताया बताया आपको बच्चों, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेम इसके लिए थ्री क्रॉस फोर प्रिपेयर करना है, तो एक काम करते हैं और टाइम ज्यादा खराब नहीं करेंगे, one by one A one one निकाल लो फटाफट। A one one two into one minus one मतलब वन, ए वन टू तो पता ही होना चाहिए सबको, मैंने इनिशियल पहले क्वेश्चन में बता दिया है इसलिए मैं थोड़ा सा टाइम क्या कर रहा हूँ, यूटिलाइज कर रहा हूँ। टू माइनस क्या हो जाएगा इस जगह, टू जीरो हो गया, क्लियर है। ए वन थ्री तो टू माइनस थ्री और मॉड वर्ड कुछ नहीं है तो माइनस वन ही आएगा, ठीक है। और ए वन फोर क्या हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, नहीं टू माइनस फोर माइनस का टू, क्लियर। ये आपको पहली रो के सभी एलिमेंट्स मिल गए, क्योंकि है ना थ्री क्रॉस फोर था, ठीक है। नेक्स्ट बट वो शायद दिख तो रहा होगा, रेड कलर चेंज कर देता हूँ, नहीं दिख रहा है तो। ए टू वन निकाल रहे हैं, ठीक है, तो टू टू ज़ा four minus one three, two two, two two ज़ा four minus two, four minus two two ही रहेगा। A two three, two two ज़ा फोर माइनस थ्री वन हो गया। ए टू फोर, टू टू ज़ा फोर माइनस फोर जीरो हो जाएगा, क्लियर है। ये मेरा कौन सा हो गया, और सेकेंड रो के सभी एलिमेंट्स आ गए, और मैं थर्ड रो लिख देता हूँ एक बार, ठीक है, इसी के पैरेलल थर्ड रो ब्लैक यूज, हाँ, तो ये हो गया मेरा ए थ्री वन, पुट करेंगे थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस वन फाइव, थ्री टू, थ्री टू ज़ा six minus two four, three three, three three जा थ्री टू जा six minus three three, three four, three two जा सिक्स माइनस फोर, क्लियर है। तो ये कहीं ना कहीं मेरे पास है ना सभी एलिमेंट्स आ चुके हैं, एलिमेंट्स आ गए हैं, तो बस मुझे क्या करना है, मैट्रिक्स प्रिपेयर करनी है, लिखनी है, तो मैट्रिक्स लिख देते हैं। uh, यहाँ पे फाइनली मैंने ए मैट्रिक्स लिखी है और ए मैट्रिक्स के सभी एलिमेंट्स को सीक्वेंस वाइज हम अरेंज कर सकते हैं। ए वन वन मतलब one zero minus one minus two, clear है। सेम कहानी इधर three two one zero five four three, clear. तो ये एक मैट्रिक्स प्रिपेयर कर दिया थ्री क्रॉस फोर की, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, आंसर आ जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन, क्लियर है। चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
आते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या करा है, find the value of x comma y and z from the following equation, ठीक है। अब देखो ये इक्वेशन में कहीं ना कहीं अगर आप एनालिसिस करें तो इस तरफ भी एक मैट्रिक्स है, इस तरफ भी एक मैट्रिक्स है, ठीक है। और अगर मैट्रिक्स अगर इक्वल का साइन है तो इसका मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, इक्वल मैट्रिक्स की तरफ मुझे क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जानना पड़ेगा। इक्वल मैट्रिक्स क्या होती है और इक्विवेलेंट मैट्रिक्स क्या होती है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं बात करूँ इक्वल मैट्रिक्स, अगर दो मैट्रिक्स अगर इक्वल है, इक्वल मैट्रिक्स की पहली कंडीशन, इक्वल मैट्रिक्स की पहली कंडीशन, अगर ये ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स अगर इक्वल हैं तो ऐसी कंडीशन में दोनों के जो ऑर्डर्स हैं, दोनों के जो ऑर्डर हैं, दोनों के जो ऑर्डर दे रखे हैं आपको, उनको क्या होना पड़ेगा, सेम होना पड़ेगा। तो पहली बात तो ऑर्डर को क्या होना पड़ेगा, सेम। ऑर्डर कैसा होना पड़ेगा, same. Second one condition, second condition, corresponding elements are also equal, corresponding elements are also equal. अब corresponding elements are also equal, इस कंडीशन का मतलब क्या हो जाएगा, अगर इस मैट्रिक्स का अगर मैं क्या चेक करता हूं, ए वन वन अगर निकालता हूं फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, और इसका निकालता हूं बी वन वन, तो दोनों को क्या होना पड़ेगा, इक्वल होना पड़ेगा। ए वन वन बराबर बी वन वन, ठीक है। नेक्स्ट बात करें ए वन टू बराबर बी वन टू, तो ये भी मेरा इक्वल होगा। Same condition A two one B two one, clear है। तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वल होना पड़ेगा फॉर इक्वल मैट्रिक्स, क्लियर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट पार्ट। एक मैट्रिक्स दे दिया है फोर थ्री एक्स फाइव, ये इसके एलिमेंट्स दे रखे हैं वाई जेड वन और फाइव। क्या इनके ऑर्डर सेम है? हाँ बिल्कुल सही है, टू क्रॉस टू, और ये भी क्या है टू क्रॉस टू, तो ऑर्डर तो सेम है ही है। तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को भी क्या होना पड़ेगा, इक्वल होना पड़ेगा। तो आप इस जगह लिख सकते हैं because of two matrix are equal then their corresponding elements are also equal, and by using this condition आप क्या करेंगे बताओ, y को किसके बराबर कर देंगे, y बराबर क्या हो जाएगा फोर y। अब आप लिख देना इस जगह because of corresponding elements are also equal in equal matrix, corresponding elements are also equal, ये बात लिख देना, elements are also equal, are also equal, that's why आप क्या करेंगे बताओ, इस कंडीशन को यूटिलाइज करेंगे, तब आप बोलेंगे y बराबर क्या हो जाएगा z, नहीं y बराबर क्या हो गया फोर हो गया, क्लियर। तो आपके पास है ना y एलिमेंट्स आ गया। नेक्स्ट अगर बात करें, कंपेयर करें तो इस जगह से x किसके बराबर आ जाएगा, वन के बराबर आ गया, तो x बराबर क्या आ गया आपके पास, वन के बराबर आ गया। और सेम एज आपके पास z बराबर क्या आ गया, थ्री आ गया, तो थ्री बराबर z या z बराबर थ्री, इसका मतलब आपके पास तीनों एलिमेंट्स आ चुके हैं x y z के, क्लियर। तो आप इसको चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं कि अगर है ना, वैसे तो ये क्वेश्चन है ना इतना सिंपल केस में नहीं आएगा, आया भी तो आप बोल देना ये फर्स्ट मैट्रिक्स का ए वन टू और ये क्या है सेकंड मैट्रिक्स का ए, कंपेयर करना है इस चीज को, सॉरी इसको कंपेयर करेंगे ए वन वन किसके बराबर कर देना, बी वन वन के बराबर कर देना, दैट्स वाई ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, तो ये कंडीशन आपके सामने आ जाएंगी। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, सेकंड, ठीक है। सेकंड, एक मैट्रिक्स दूसरे मैट्रिक्स के बराबर दे रखी है x प्लस वाई, फिर आगे दे रखा है टू फाइव प्लस जेड, और फिर आगे x y six two five eight, ठीक है। तो if two matrix are equal then then corresponding elements are equal by using this property, by using this property, ठीक है। आप सबसे पहले क्या करने वाले हैं, सबसे पहले आपके पास एक कंक्लूजन ही आएगा कि x प्लस वाई को बराबर कर दिया जाएगा किसके, सिक्स के। सेकंड कंडीशन, फाइव प्लस z को बराबर कर दिया जाएगा किसके, फाइव के। And third condition, x into y को बराबर कर दिया जाएगा एट के। अब इनको आप यूटिलाइज करिए और अपना आंसर करिए। X प्लस वाई अगर सिक्स के बराबर है, अगर x पता चल गया तो y भी पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप यहां से ऑब्जर्व करते हैं बच्चों, तो यहां से अगर आप देखते हैं तो z बराबर कितना आ गया, देखो फाइव ने फाइव को कैंसिल आउट कर देना है, तो z बराबर तो क्या आ गया जीरो। तो x y z में z तो किसके बराबर आ गया, जीरो के बराबर आ गया। अब आपके पास चांस है कि x इंटू वाई एट और x प्लस वाई टू, ठीक है। अब एक तरीका तो पता है क्या हो सकता है, एक तरीका ये हो सकता है बच्चों, अजम्पशन हो सकता है, ऐसे कोई दो नंबर जिनका समेशन कितना हो सिक्स और इनका प्रोडक्ट कितना हो एट। तो बहुत जल्दी ये चीज आपके दिमाग में आ जाती है। अगर सपोज that x कितना हो जाए बच्चों फोर हो जाए, y कितना हो जाए टू हो जाए, तो ऐड करने पर कितना आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। और साथ ही साथ अगर इस कंडीशन को और यूटिलाइज करूं तो मैं ऐसा भी तो कह सकता हूं भाई फोर इंटू टू करने पर कितना आएगा एट आएगा। दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि x फोर ही होगा y टू होगा, इसका मतलब x टू भी हो सकता है और y फोर भी हो सकता है। इसका मतलब one pair of x comma y can be possible that here x and y is values are, ठीक है। x और y की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, देखो एक हो सकती है फोर कॉमा टू और दूसरी x और y की वैल्यू क्या हो सकती है आपकी टू कॉमा फोर। क्लियर है, ये भी पॉसिबिलिटी है। अब आपने बोला सर हमने ना अपने एग्जामिनर को ना प्रॉपर लिख करके नहीं बताया, अगर प्रॉपर लिख करके बताएंगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना दो, खत्म करो। क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे बनेगी बताओ, अगर आप y की जगह x रख देते हैं और x की जगह क्या रख देते हैं y रख देते हैं, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। कैसे, देखना ध्यान से, ये तो मैंने बता दिया, आंसर तो आ गया इस जगह से, इस जगह से आंसर आया है। अगर x फोर है, y कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, z कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो एक पेयर तो क्या आ गया फोर कॉमा टू कॉमा जीरो। दूसरा क्या हो सकता है बताओ, x अगर टू हो जाए y फोर हो जाए तो z क्या हो जाएगा जीरो। तो ये आपके दो आंसर्स आ सकते हैं इस जगह से, क्लियर। तो ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन और थोड़ा सा जल्दी करना चाहे तो आप पूरा शो करना चाहें तो क्या करेंगे, शो यहां से आप x निकाल लीजिए, तो x इसके बराबर आ जाएगा एट बाय वाई आ जाएगा, क्लियर है। और अगर आप यहाँ से y निकालते हैं तो y बराबर क्या आ जाएगा एट बाय एक्स। अब किसी ना किसी एक को तो रिप्लेस करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। अगर आप ऐसा कर देते हैं तो आपके पास आंसर आ जाता है। तो यहाँ से y बराबर एट बाय एक्स रख दिया, कहाँ पे, इस इक्वेशन में, तो रखिए इस जगह x plus eight by x किसके बराबर आ गया सिक्स। सॉल्व करेंगे एलसीएम लेकर के तो एक्स स्क्वायर प्लस एट बराबर सिक्स एक्स, रीशफलिंग कर लीजिए x square minus six x plus eight बराबर जीरो। अब आपके पास एक क्या हो गया इस जगह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई, जो क्लास इलेवेंथ में आप लोगों ने बहुत अच्छे से देखा है। मल्टीप्लाई करने पर कितना आना चाहिए एट आना चाहिए, और एडिशन करने पर कितना आना चाहिए माइनस सिक्स आना चाहिए। तो आप खुद क्या एनालिसिस करेंगे इस जगह से। अब देखो ये जितना जल्दी कर सके उतना आप क्या हो जाएंगे परफेक्शन की तरफ जाएंगे। तो minus four x minus two x plus eight बराबर जीरो, और जब इससे पेयर बनाना शुरू करेंगे तो आपके पास पेयर्स आ जाते हैं इस जगह से। देखो X कॉमन ले लिया, x माइनस फोर हो गया, नेक्स्ट माइनस टू कॉमन ले लिया, x माइनस फोर हो गया, किसके बराबर कर रहे हो, जीरो के बराबर, तो एक तो x माइनस फोर और एक x minus two, both are equal to zero, and now we can say that x बराबर फोर और y और x is also two, ठीक है। तो x फोर भी है और x क्या है अपना टू भी है, तो टू वैल्यूज आ गए इस जगह से, क्लियर है, टू वैल्यूज आ गए अपने पास। अगर टू वैल्यूज आ रहे हैं तो x बराबर फोर और टू, मैंने एक कंडीशन बताई, x बराबर फोर रखेंगे तो y कुछ आएगा, ठीक है, इस हिसाब से y की भी दो वैल्यू आएंगी, तो ये कंडीशन मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, क्लियर। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन आपका लीनियर इक्वेशन में ही गया वापस, ठीक है। X plus y plus z किसके बराबर है, नाइन x प्लस z फाइव के बराबर, y प्लस z भी सेवन के बराबर। अच्छा डायरेक्ट मैंने इक्वल क्यों कर दिया, देखो अब ये नहीं तीनों है ना प्लस में, अगर इसका कोई ऑर्डर चेक करना चाहे तो ऑर्डर कितने, how many rows are there, three rows and how many column, one, ठीक है। तो इसका ऑर्डर आ जाएगा three cross one, it is also three cross one, तो ऑर्डर तो सेम होना ही पड़ेगा। करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल कर दो, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल करने का मतलब हो जाएगा बच्चों आप क्या करने वाले हैं इस जगह से, आप इस जगह से x plus x plus y plus z किसके बराबर दे रखा है, नाइन के बराबर दे रखा है, x प्लस z किसके बराबर दे रखा है, फाइव के बराबर दे रखा है, और y प्लस z किसके बराबर दे रखा है आपको, सेवन के बराबर दे रखा है। अब इस जगह से कंडीशंस आप लगाना शुरू कर सकते हैं और अपना आंसर निकालना शुरू कर सकते हैं। तो आंसर निकालने के ना कई तरीके हो जाते हैं। पहला तरीका क्या हो जाता है, देखो बच्चों, ये पहली इक्वेशन, ये दूसरी इक्वेशन, ये मेरी तीसरी इक्वेशन। अब अगर आप क्या करें, अगर आप ये शो करते हैं कि मैंने टू और थ्री को ऐड कर दिया, इक्वेशन टू और थ्री को क्या किया, ऐड किया और उसमें से लेस कर दिया इक्वेशन वन को, तो ऐसा करने पर जेड एलिमेंट्स आपको बच के आएगा, ठीक है। कैसे, अब वर्चुअल कैलकुलेशन करें, x plus z y plus z, x plus y plus z तो आ ही गया और एक एक्स्ट्रा z आ गया, उसमें से x plus y plus z cancel हो जाएगा तो z ही बचेगा, क्लियर है। तो ये बात आप चाहें तो शो करा सकते हैं और ये बात आप क्या कर सकते हैं, वर्चुअली भी बता सकते हैं, ठीक है। लीनियर इक्वेशन आपके लिए मेरे हिसाब से कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है, ठीक है, तो ये आपको करना ही पड़ेगा। Now x plus y plus z, जिसको सिंपल इक्वेशन भी कहते हैं, अगर उसको लेस कर दिया जाए तो राइट साइड में सेवन फाइव ट्वेल्व, ट्वेल्व में से नाइन गया तो थ्री, तो यहाँ पर मैं एक बार को तो प्रॉपर लिख करके बता रहा हूँ, आगे आप फिर इसी हिसाब से क्या करिए, यूटिलाइज करिए। तो यहाँ से z बराबर क्या आ गया मेरे पास, z बराबर आएगा ट्वेल्व में से नाइन गया तो थ्री, तो z आ चुका है अपने पास थ्री के बराबर। अगर z थ्री के बराबर आ गया तो z के पुट कर दीजिए इक्वेशन टू में, पुट z बराबर थ्री इन इक्वेशन, ये मेरा एक आंसर आ गया, ठीक है, ये मेरा एक आंसर आ गया, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, पुट पुट z बराबर थ्री इन इक्वेशन टू, इक्वेशन टू में आप क्या कर रहे हैं, z बराबर थ्री पुट करेंगे, तो z बराबर थ्री पुट करने पर x प्लस z कितना है थ्री, किसके बराबर है फाइव। नाउ x बराबर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, तो x बराबर कितना आ चुका है, टू आ चुका है। अब x बराबर टू आ गया है, x बराबर टू भी आ चुका है आपके पास, z बराबर थ्री भी आ गया है। आप चाहे तो समेशन के साथ जा सकते हैं और आप चाहे तो किसके साथ जा सकते हैं, इक्वेशन थ्री के साथ भी जा सकते हैं, इक्वेशन थ्री के साथ भी जा सकते हैं। तो थ्री के साथ जाएंगे तो y डायरेक्टली क्या आ जाएगा।
x बराबर टू रख दें, यहाँ पे y बराबर क्या रख दें, सॉरी z बराबर थ्री वहां रख दें, तो आपके पास y आ जाता है। दूसरा, इस इक्वेशन में अगर z की वैल्यू पुट कर दें तो z की वैल्यू पुट करेंगे तो बच्चों क्या आ जाएगा, देखो z आया क्या था अपना, थ्री आया था, तो y प्लस थ्री बराबर सेवन, तो y बराबर कितना आ गया, फोर आ गया। क्लियर है? तो आपके पास x y z तीनों की वैल्यू आ चुकी है। अगर सम करके देखें तो नाइन ही बैठेगा, two plus four six plus three nine, you will get your answer x y z. ठीक है, अच्छा थोड़ा लिख अपने हिसाब से लेना, ठीक है, जैसे आपको अप्रोप्रिएट मेथड लगे। ठीक है, मैंने थोड़ा सा क्या कर दिया, इनको रीशफलिंग कर दिया है, उस हिसाब से क्या कर दीजिए, आंसर कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Next question number seven, find the value of a comma b comma c comma d for which from the equation. अब इक्वेशन आपको सबसे पहले तो देखो दोनों के दोनों इक्वल मैट्रिक्स हैं, कंडीशन कैसे है भाई, इसका ऑर्डर है ऑर्डर टू, ठीक है, मतलब टू क्रॉस टू, और ये भी क्या है टू क्रॉस टू। करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को क्या होना पड़ेगा, इक्वल होना पड़ेगा। तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वल होने का मतलब by equating corresponding elements, by equating corresponding elements, corresponding elements को इक्वल करने पर, ठीक है। अब आपने क्या कर देना है, सबसे पहले कंडीशन नंबर वन, a माइनस बी को बराबर कर दिया है किसके, माइनस वन के। सेकंड कंडीशन, अब आप चाहें तो पता है क्या कर सकते हैं, इसको इक्वेशन वन लिख सकते हैं कि बिकॉज ऑफ, क्योंकि आप इस्तेमाल करेंगे इक्वेशन वन, ठीक है। दूसरा क्या हो जाएगा बताओ, टू ए प्लस सी किसके बराबर है, फाइव के बराबर, equation number two. Third, two a minus b किसके बराबर है, जीरो के बराबर। और यहां से आपके पास एक कंक्लूजन आ जाएगा ए और बी के बारे में, जो आप क्या करेंगे, यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है, इक्वेशन थर्ड। और इधर से आ जाते हैं next one is three c plus d किसके बराबर है बच्चों, थर्टीन के बराबर, दैट इज इक्वेशन फोर। अब देखो, अब अगर मुझे क्या करना है बच्चों, ए और बी में कोई रिलेशन निकालना है, तो देखो बाय यूजिंग इक्वेशन third and first. First और थर्ड को यूटिलाइज कर रहा हूँ। देखो इसमें a माइनस बी, ए और बी का इंफॉर्मेशन है, इसमें भी ए और बी का इंफॉर्मेशन है, और यहां से मैं पहला इंफॉर्मेशन तो ये निकालता हूं कि टू ए किसके बराबर है, बी के बराबर, ठीक है, और ये ए माइनस बी किसके बराबर था, माइनस वन के बराबर था, तो बी की जगह पे टू ए रखा जा सकता है। जब बी की जगह टू ए रखा जाएगा तो a माइनस ऑफ टू ए बराबर क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, और उस कंडीशन को यूटिलाइज करें तो ए में से टू ए गया तो माइनस ए, जो कि किसके बराबर है, माइनस वन के बराबर, तो ए बराबर क्या आ गया, वन आ गया, तो ए बराबर क्या आ गया बच्चों, वन आ गया, ए वन आ गया। अगर ए वन आ गया इस जगह से तो ए बराबर वन एक आंसर आ चुका है मेरे पास, ए बराबर वन एक आंसर आ चुका है। पुट ए बराबर one in this condition, now you will get your answer two into one बराबर b, now your b is equal to two, तो अनदर आंसर इज बी बराबर टू। क्लियर? अच्छा, अब आप क्या करेंगे, पुट द वैल्यू ऑफ, अब देखो इस जगह से क्या एनालिसिस करेंगे, अगर आपको सी निकालना है तो put the value of a in equation number two. Now put put the value of put the value of a in equation two, value of a a in equation two, equation two में ए का वैल्यू पुट करो, तो पुट करेंगे तो बताओ ए का वैल्यू क्या होगा, बताओ इस जगह पुट करो, टू इंटू वन प्लस सी बराबर कितना है फाइव, अब सी बराबर कितना हो गया थ्री, सी बराबर कितना हो गया थ्री, सी थ्री आ गया। अब आप क्या कर सकते हैं, put the value of c in equation fourth, ठीक है, जो कि कहां पे करने वाला हूं मैं, यहां पे करने वाला हूं, ठीक है। कैसे, कलर चेंज कर देता हूं जिससे आपको समझ में आएगा। Put the value of c in equation fourth, fourth equation में c का वैल्यू पुट करो, तो पुट करेंगे तो क्या आएगा, three into three plus d किसके बराबर है थर्टीन, तो d बराबर कितना आ जाएगा, थर्टीन में से नाइन गया तो फोर, तो d बराबर कितना आ गया फोर। क्लियर? तो यहां से आप क्या एनालिसिस करेंगे, देखो a का वैल्यू वन आ गया, b का वैल्यू क्या आ गया था आपके पास टू आ गया, मैंने थोड़ा हाईलाइटेड कर रखा है, ठीक है, मैं और थोड़ा सा हाईलाइटेड कर देता हूँ इनको। तो ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, बहुत आसान एक्सरसाइज है बच्चों, बस वैल्यू पुट करना था आपको, आपके पास आंसर आ जाना है। क्लियर? तो लीनियर इक्वेशन बेस्ड क्वेश्चन है बच्चों, इनमें आपको इतना टाइम लगाना भी नहीं है और हम लोग है ना इसको यूटिलाइज भी कंपैरेटिवली जल्दी कर लेंगे, ठीक है ना।
चलो नेक्स्ट, ऑब्जेक्टिव मैनर में क्वेश्चन आ गया। ऑब्जेक्टिव मैनर में हम चाहें तो ना क्वेश्चंस में सॉल्व प्रॉपर ना करके सिर्फ एनालिटिकल अप्रोच से भी क्या कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं। कैसे? एक मैट्रिक्स ए दे दिया, उसके लिए आ, कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रखा है मैट्रिक्स को, A I J M cross N is an square mat is a square matrix if, ठीक है। स्क्वायर मैट्रिक्स में क्या होता है, number of rows and number of columns are are equal. ये कैसे रहते हैं, इक्वल रहते हैं। रो और पंक्तियों की जो संख्या है वो बराबर होती है। Now we can say that m बराबर क्या हो जाएगा, n हो जाएगा, ठीक है। M बराबर क्या हो जाएगा, n हो जाएगा। तो आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, सी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर? चलो बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ। हाँ बच्चों नाइन्थ क्वेश्चन, ठीक है, देखते हैं कैसे सॉल्व करना है ऑब्जेक्टिव मैनर में। अच्छा, इक्वल मैट्रिक्स के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है, तो इक्वल मैट्रिक्स के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है तो कैसे हिट किया जा सकता है। आपको पता है कि which of the given values of x and y make the following pair of matrix equal. ये कह रहा है x और y की ऐसी कौन सी वैल्यू है जो इस मैट्रिक्स को क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैट्रिक्स को इक्वल कर रहे हैं, ठीक है, तो इस चीज को आप समझिए। यहां से मैं ऐसा कहूंगा बच्चों, अगर इक्वल है तो मैं ये कहूंगा कि देखो ये मैट्रिक्स बना दो प्रॉपर, या फिर एक काम करो बीच में किसका साइन लगा दो, इक्वल का साइन लगा दो। लगा दिया इक्वल का साइन। इक्वल का साइन लगाने का मतलब करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को क्या करना पड़ेगा, इक्वल करना पड़ेगा। तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वल करने का मतलब क्या हो गया बताओ। सबसे पहले तो आप ए वन वन के साथ जाएंगे। अगर आप ए वन वन के साथ गए तो थ्री एक्स प्लस सेवन को किसके बराबर करना पड़ेगा, जीरो के बराबर करना पड़ेगा। तो यहां से थ्री एक्स बराबर क्या आ गया, माइनस सेवन, और एक्स बराबर क्या आ गया, minus seven by three, minus seven by three. Clear? तो एक्स बराबर तो माइनस सेवन बाई थ्री आ गया। क्लियर है? तो एक्स की वैल्यू आपके पास आ चुकी है। अब x बराबर माइनस सेवन बाई थ्री जिसके साथ है वही मेरा क्या हो सकता है, आंसर होने के चांसेस हैं, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये एकमात्र आंसर आएगा, because of क्योंकि है ना इस जगह दो जगह से x की वैल्यू आती है, तो मैं वन बाय वन करके चेक कर लूंगा उस कंडीशन को, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट, ठीक है। फाइव बराबर क्या हो जाएगा, y माइनस टू, तो y बराबर कितना हो गया अपने पास, सेवन आ गया, ठीक है। तो y बराबर सेवन मेरे को चॉइस नंबर ए में भी है, सी में भी है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, y प्लस वन बराबर क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, तो y बराबर स्टिल सेवन आ गया। क्लियर? ये बात y ने तो थोड़ा सा ना स्ट्रांगली आंसर किया है हर जगह से, लेकिन x थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्शन की तरफ आएगा बच्चों। टू माइनस थ्री एक्स किसके बराबर है, फोर के बराबर है, तो यहां से रीशफलिंग कर लीजिए, माइनस थ्री एक्स किसके बराबर आ जाएगा, टू के बराबर, साइड शिफ्टिंग कर दी ना इसको, और ऐसा करने पर x बराबर क्या आएगा, माइनस टू बाई थ्री। अब मुझे एक बात बताओ, अगर किसी जगह पर x की कितनी वैल्यू आ रही है बच्चों, दो वैल्यू आ रही है, अगर x की क्या वैल्यू आ रही है, दो वैल्यू आ रही है। अब ध्यान से देखना, तो x की वैल्यू माइनस सेवन बाई थ्री भी कंसिडर की जाएगी और x की वैल्यू माइनस टू बाई थ्री भी वैल्यू कंसिडर की जाएगी। अगर ऐसा हो रहा है तो क्या यूनिवर्सली माइनस टू बाई थ्री सेटिस्फाई करेगी इसको? इस जगह जब माइनस टू बाई थ्री पुट करेंगे ना बच्चों, इस जगह माइनस टू बाई थ्री पुट करेंगे तो इसको कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर पा रही है। इसका मतलब x की वैल्यू में क्या है, एक कॉन्ट्रडिक्शन है, x is not same, x is not same, and that's why we can say that if any linear equation, if uh, one variable are uh, given you two different answers, ठीक है, किसी भी लीनियर इक्वेशन में आपको कोई भी एक वेरिएबल अगर दो अलग अलग आंसर प्रोवाइड करता है, इसका मतलब लीनियर, लीनियर का मतलब समझ रहे हो, सिंगल आंसर आना चाहिए, क्वाड्रेटिक होना एक अलग चीज है, क्वाड्रेटिक में दो आंसर आ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्वाड्रेटिक का मतलब ही होता है टू टू वैल्यूज होंगी उसकी, ठीक है, टू रूट्स होंगे। लीनियर में अगर टू आंसर आ रहे हैं तो वो मैथमेटिकली uh, सही नहीं है, इसका मतलब है कि you can not find the exact answer and your choice will be not possible to find. कुछ लोग कहेंगे सर ये वाला गलत कहाँ सा, ये वाला बैठा के देखो, देखो y बराबर सेवन आ रहा है, देखो x बराबर माइनस टू बाई थ्री भी आ रहा है। मैंने बोला ये वाला अगर सही है तो y बराबर सेवन तो जस्टिफाई करेगा, x बराबर माइनस टू बाई थ्री इस जगह तो क्या करेगा, यस कर देगा, लेकिन इस जगह क्या कर देगा, नो कर देगा। That's why your answer will be not possible to find, ठीक है, हम फाइंड नहीं कर सकते, ठीक है, क्लियर, ये बात समझ में आनी चाहिए। चलो पढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, हम्म बड़ा अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। अगला क्वेश्चन, इसमें दिमाग लगाइए, बड़ा अच्छा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिकॉज अब ये क्वेश्चन है ना, अगर मैट्रिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो आप लोग कंपैरेटिवली जल्दी आंसर कर सकते हैं, लेकिन असल में ये क्वेश्चन आपका परम्यूटेशन में चला जाएगा बच्चों, कॉम्बिनेशन में चला जाएगा, ठीक है। अब परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन आपका टॉपिक आपके सिलेबस में है क्लास इलेवेंथ के अंदर, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ के अंदर तो नहीं है, ठीक है, लेकिन है ना इलेवेंथ वाली जो चीजें हैं वो ट्वेल्थ में कहीं ना कहीं क्या करती हैं, आप इन्वॉल्व हो जाती हैं, इन्वॉल्व हो जाती हैं तो उनसे बच निकलने का तरीका भी आपको आना चाहिए। The number of all possible matrices of order three cross three which entries zero और वन, ठीक है, अगर बच्चों मैं आपसे एक बात बोलूं, आप सबसे पहले एक थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स बनाइए। अच्छा, थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का मतलब क्या हो गया? Three rows three columns, it mean there are exactly nine elements. कितने एलिमेंट्स होंगे? नाइन एलिमेंट्स होंगे, ठीक है। अच्छा, नाइन एलिमेंट्स का मतलब है नाइन प्लेसेस हो जाएंगे उनके लिए रखने के लिए, और उन पर एक एक बार में एक ही एलिमेंट्स आ पाएगा, ठीक है, वन टाइम्स वन आएगा, ठीक है, क्लियर। अब इस जगह बोला है कि ईच एंट्री जीरो और वन, जीरो और वन का मतलब या तो जीरो होगा या क्या होगा, वन होगा। मतलब आप यहाँ पे जीरो रख सकते हैं, आप सोच के देखना इस चीज को बड़े गहराई से, या जीरो या वन, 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 ठीक है, गहराई से सोचना, जीरो या वन। इसका मतलब है each places can takes two values, clear. Each place कितना वैल्यू ले पाएगा, दो वैल्यू ले पाएगा, ठीक है। अगर हर एक स्थान अगर दो वैल्यू लेगा, हर एक स्थान पर अगर दो वैल्यू आ सकती है, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया बच्चों कि अगर मैं आपसे कहता हूं एक लीनियर अगर मैं अरेंजमेंट करता हूं परम्यूटेशन के अंदर, अगर यहाँ पे फाइव, यहाँ पे फोर, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे टू, यहाँ पे वन, तो total number of possible words बात करता हूं तो इनका प्रोडक्ट हो जाता है, क्लियर। अगर मैंने बात करी यहाँ पर जीरो और वन, इसका मतलब समझना इस चीज को, अगर मैं इसको बोलता हूं यहाँ पर दो, कोई दो एलिमेंट्स आ सकते हैं। अब अच्छा दो है ना, जीरो और वन के आगे दो नहीं है, दो बता रहा है कि number of entries are, number of elements at any one place will be two, ठीक है। तो here are two, another are two, another are two, ठीक है। तो हर जगह क्या हो रहा है बताओ, टू टू आ रहा है, इसका मतलब टू टू आ रहा है तो इसका मतलब इनका क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट हो जाएगा। तो टू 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 को मल्टीप्लाई करिए, कितने टाइम्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ऐसा मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको नाइन टाइम्स। कितने टाइम्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नाइन टाइम्स। इसका मतलब नाइन टाइम्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो टू की पावर नाइन कितना आ जाएगा, टू की पावर नाइन। और इस वजह से टू की पावर नाइन का मतलब कितना होता है, फाइव वन टू होगा, और your answer will be D. तो five one two number of possible matrix are possible here, ठीक है। तो भाई इतनी मैट्रिक्स इस जगह पॉसिबल हो सकती हैं, क्लियर। अब आप बोले सर क्या कर रहे हो, ये दो क्या है, दो तो दे ही नहीं रखा है इसमें। बच्चों ये दो किसको शो कर रहा है, जीरो या वन, ठीक है। तो उसका मतलब कितने एलिमेंट्स, दो एलिमेंट्स हो गए, एक जगह पे दो आ सकते हैं, अगली जगह पे भी दो आ सकते हैं, अगली जगह पे दो आ सकते हैं। अब ये किसमें है, ये परम्यूटेशन वाली कंडीशन में जाएंगे। अगर मैं आपसे एक बात कहता हूं भाई, आ, आपके सामने मैंने आ, बोल दिया फॉर एग्जाम्पल मैथ्स, मैथ्स के अल्फाबेट्स को अरेंज करिए। अल्फाबेट्स को अगर अपन क्या करते हैं अरेंज करते हैं, तो how many words can be possible, ठीक है। आप सोच के देखना, repetition are not allow, रिपीटेशन अलाउ नहीं है। अगर ये कंडीशन में अगर आपसे कह देता हूँ तो बताओ, अगर मैंने यहाँ M A T H S में से कुछ भी एक लिख सकता हूँ इनमें से, तो चॉइस कितनी है, पांच, पांच चॉइस है। अगर मैंने एक को लिख लिया तो यहाँ चॉइस कितनी बची, चार, यहाँ कितनी बची तीन, यहाँ कितनी बची दो, यहाँ कितनी बची एक। अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो फैक्टोरियल फाइव बोलूंगा, तो how many words are possible, factorial five words are possible where repetition is not allow, ठीक है। अगर मैं कहता हूँ रिपीटेशन इज अलाउ, ठीक है, रिपीटेशन अलाउ है, इसका मतलब अगर मैंने एम लिख लिया तो आगे भी एम लिख सकता हूँ, आगे एम लिख सकता हूँ, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इस जगह भी पांच लिख सकता हूँ, इस जगह भी पांच लिख सकता हूँ, कोई इस जगह भी पांच लिख सकता हूँ, इस जगह भी कोई पांच, इस जगह भी पांच, तो तब क्या हो जाएगा, फाइव इज टू पावर क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, क्लियर। और यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ बताओ, यहाँ पे जीरो वन में से कोई एक लिख सकता हूँ तो दो लिख सकता हूँ कोई भी, फिर दो चॉइस, दो चॉइस, दो चॉइस, दो चॉइस, तो इन चॉइस के बीच में मल्टीप्लाई हुआ तो टू की power nine number of, number of, ठीक है, इतने अपने पास क्या हो सकते हैं बताओ, मैट्रिक्स पॉसिबल हो सकते हैं, क्लियर। तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन था बच्चों, ये क्वेश्चन आपके है ना एग्जाम के अंदर भी है ना फुल पॉसिबिलिटी रखता है पूछे जाने के लिए, ठीक है, बिकॉज अगर ये सिर्फ एक नॉलेज चेक नहीं करता। अच्छा जीरो वन चेंज कर देता हूं मैं, जीरो वन थ्री कर देता हूं, जीरो और वन और थ्री, तब क्या करेंगे आप, तब ईच प्लेस पे कितने हो गए, थ्री हो गए, तो थ्री इज टू पावर कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। अच्छा पूछा इसलिए नहीं आता थ्री इज टू पावर नाइन, क्योंकि थ्री की पावर नाइन निकालने में आपको थोड़ा सा जोर आएगा, टू की पावर तो आप है ना इजीली निकाल लेते हैं, ठीक है, अदरवाइज एग्जाम में पूछ सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए तो बच्चों यहाँ से हमने Exercise 3.1 को कंप्लीट किया है मैट्रिक्स की को, ठीक है। तो आप एक काम करिए, जितना सेशन मैंने कराया उसको फटाफट रिवाइज करिए, उसके ऊपर बेस क्वेश्चन लगाइए और बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे, जिसमें मैट्रिक्स एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है, प्रोडक्ट है, मल्टीप्लिकेशन है, वो सब चीजें देखने वाले हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।